थोड़ा चौंके तो होंगे कि शास्त्री के पैंतरे से इंदिरा पस्त हो गई। शास्त्री जी भी पैंतरे खेलते थे। अरे हम तो शास्त्री जी को जानते थे कि बेचारे सीधे साधे बोदे क्यूट क्यूट से प्रधानमंत्री थे, उन्हें कहाँ राजनीति की इतनी बारीकियां आती थी, उन्हें कहाँ सियासत के बिसात पे शय और मात का खेल आता था। ऐसी छवि बनाई गई है ना शास्त्री जी की, सीधे साधे प्रधानमंत्री। अरे किस गधे ने कह दिया कि शास्त्री को राजनीति की बारीकियां नहीं आती थी। शास्त्री की शाणपंथी की वो कहानी आज हम आपके सामने लेके आए हैं जिसने इंदिरा के उड़ते हुए हौसलों के पर कतर दिए। और अगर ये शाणपंथी शास्त्री ने की ना होती तो शास्त्री कभी प्रधानमंत्री बनते ही ना। शास्त्री के प्रधानमंत्री की कहानियां हमें आपको कभी सुनाई ही नहीं गई। बस शास्त्री का नाम लो शास्त्री की हत्या, शास्त्री का नाम लो शास्त्री की हत्या, कैसे हुई, किसने की, अरे हो गई हत्या जनाब, जिस आदमी की मृत्यु होनी थी हो गई। अब मृत्यु में जाने लगेंगे तो फिर उस आदमी के जीवन की कहानी कहाँ मिलेगी। तो शास्त्री के जीवन की कहानियों की सीरीज लेकर आ रहे हैं हम, और इस सीरीज की पहली किश्त है आज, जहां हम आपको सुनाएंगे वो अनसुनी कहानी, वो कहानी जो आज तक आपने कभी नहीं सुनी होगी, शास्त्री के प्रधानमंत्री बनने की कहानी। ये कहानी बड़ी दिलचस्प है, क्योंकि इस कहानी के तार यहां से लेके विदेशों तक जुड़े हुए हैं। क्योंकि ये सवाल कि हु आफ्टर नेहरू, ये सिर्फ भारत नहीं पूरी दुनिया पूछ रही थी। जब नेहरू की मृत्यु के बाद अगले दिन दुनिया भर के अखबार नेहरू की मौत की खबरों से पटे हुए थे, तब एक और छोटी सी खबर हर बड़ी खबर के बीच में से लाइट मार रही थी, हु आफ्टर नेहरू, यानी नेहरू के बाद कौन संभालेगा देश। देश संभालने के लिए कांग्रेस पार्टी में बड़े-बड़े लोग थे, शास्त्री को तो कोई जानता ही नहीं था ज्यादा, ना मास पॉपुलर चेहरे थे, ना रैलियों में बहुत भीड़ आती थी, ना बहुत करिश्माई व्यक्तित्व था। कहां से आ गए शास्त्री और प्रधानमंत्री कैसे बन गए? ये कहानी गजब की है, क्योंकि इस कहानी में एक पत्रकार है, एक नेता है और एक खुद शास्त्री है। ये तीन मोर्चों से लड़ी गई लड़ाई है जिसकी फतेह शास्त्री के प्रधानमंत्री पद पर शपथ ग्रहण करने से हुई थी। तो कहानी शुरू करते हैं, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा जिससे सारी बातें आसानी से समझ सकते हैं। हाँ, थोड़ा आवाज खराब है, थोड़ा कोल्ड हुआ है, कोरोना नहीं हो गया भाई साहब, परेशान ना होइए, भगवान की दया है। और जिसको भी कोल्ड हो जा रहा है आप लोग कोरोना समझ लेते हैं, ऐसा नहीं है। और वैक्सीन लगवा चुका हूं मैं, वैसे आपके लिए बता दूं, आपने लगवाई कि नहीं कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। वैक्सीन नहीं लगवाई है तो ज़रूर लगवाइए। खैर चलते हैं वीडियो पे। असल में शास्त्री जी के प्रधानमंत्री बनने की इस इमारत की नींव में थे पंडित जवाहरलाल नेहरू।
नेहरू जी ने ही इसकी प्रस्तावना लिखी थी। दरअसल नेहरू अपनी मृत्यु से दो साल पहले से ही काफी अस्वस्थ रहने लगे थे। अब उम्र हो गई थी नेहरू की और चीन युद्ध में मिली पराजय की वजह से काफी मानसिक आघात से भी गुजर रहे थे। ऐसे में नेहरू ने सोचा कि अगर कोई सहायक मिल जाए जो नेहरू के कामकाज का बेहतर ढंग से निपटारा कर सके तो बेहतर होगा। हालांकि नेहरू के एक सहायक मथाई पहले से मौजूद थे, लेकिन नेहरू चाह रहे थे अगर एक और आदमी होगा तो उनके काम का जरा बेहतर ढंग से निपटारा होगा। और नेहरू ने इस काम के लिए जिस आदमी को चुना था उसका नाम था Lal Bahadur Shastri. Lal Bahadur Shastri को नेहरू की सरकार में मिनिस्टर विदाउट पोर्टफोलियो का टैग मिला था। जी हाँ, ये टैग पाने वाले शास्त्री इकलौते नेता थे, यानी एक ऐसा मंत्री जिसका कोई मंत्रालय नहीं है, एक ऐसा मंत्री जिसका सिर्फ एक काम है, प्रधानमंत्री के कामकाज में हाथ बटाना। और शास्त्री को ही चुनने के पीछे नेहरू की दशकों पुरानी वो स्मृतियां हैं जो शास्त्री की ईमानदारी की मिसालें बयां करती हैं। एक किस्सा नेहरू जो शास्त्री के विषय में हमेशा सुनाते थे वो लगे हाथ हम आपको सुना देते हैं। एक दफा महात्मा गांधी के आंदोलनों में जब सभी नेता जेल जाते थे तो शास्त्री जी भी जेल गए थे। लेकिन इसी बीच शास्त्री जी की बिटिया की बहुत तबीयत खराब हो गई। इतनी तबीयत खराब हो गई कि ये तय हो चुका था कि अब वो ज्यादा दिन तक नहीं जी सकेगी। ऐसे में बहुत मान मनौवत के बाद, प्रार्थना पत्रों को लिखने के बाद ब्रिटिश सरकार ने शास्त्री जी को सिर्फ पंद्रह दिन की छुट्टी दी थी। कोई अपराध नहीं किया था शास्त्री जी ने, सिर्फ राजनीतिक आंदोलन में भाग लिया था, लेकिन फिर भी अपनी बिटिया से मिलने के लिए सिर्फ पंद्रह दिन की छुट्टी मिली थी शास्त्री जी को। लेकिन शास्त्री जी जेल से निकले और चुपचाप अपनी बिटिया के साथ समय बिताने लगे। सब कुछ हंसी खुशी चल रहा था, लेकिन शायद नियति को कुछ और मंजूर था और सिर्फ पांच दिनों के बाद उनकी बिटिया का देहांत हो गया। घर वालों ने सोचा चलो कोई बात नहीं, शास्त्री जी के पास अभी दस दिन की छुट्टी बची है, अपनी बिटिया का क्रियाक्रम करके ही जेल जाएंगे, बेहतर रहेगा। लेकिन शास्त्री जी ठहरे ईमानदार आदमी, उनको लगा छुट्टी किस लिए मिली थी, बिटिया के साथ समय बिताने के लिए, बिटिया से बात करने के लिए। अब जब बिटिया ही नहीं है तो कहाँ समय बिताएंगे, किसके साथ समय गुजारेंगे। शास्त्री जी अगले दिन जेल चले गए। जेलर बेचारा आंख मींच के उठा है, शास्त्री तुम्हें तो सोलहवें दिन आना था, छठे दिन कहाँ से आ गए? शास्त्री ने कहा वो बिटिया के साथ समय बिताने के लिए छुट्टी मिली थी, अब बिटिया का देहांत हो गया है तो क्या करेंगे, बाहर रह के सोचा जेल ही आ जाते हैं। लोग हंसे, लेकिन नेहरू और तमाम लोग शास्त्री की ईमानदारी को देख के उन पे मुग्ध भी हुए। नेहरू ने शास्त्री की वो ईमानदारी देखी थी, इसीलिए शास्त्री को अपने सहायक के तौर पे चुना था।
और शास्त्री पर नेहरू के इस विश्वास को देख के कांग्रेस के कैडर में शास्त्री के लिए स्वीकार्यता बढ़। शास्त्री के प्रधानमंत्री बनने में तीन सबसे बड़ी अवरोधक चट्टानें थीं। एक एक करके बताऊंगा कैसे एक नेता ने, एक पत्रकार ने और फिर खुद शास्त्री ने मिलकर इन तीनों चट्टानों को दूर किया था और शास्त्री जी प्रधानमंत्री बने थे। सबसे पहले चलते हैं पहली अवरोधक चट्टान पे। शास्त्री जी का नाम प्रधानमंत्री उम्मीदवारों की लिस्ट में लाएगा कौन, कैसे लाएगा? क्योंकि शास्त्री जी कोई पॉपुलर चेहरे नहीं थे, शास्त्री का कोई मास अपील वाला चेहरा नहीं था, शास्त्री की रैलियों में कोई भीड़ नहीं आती थी और शास्त्री से दिग्गज नेताओं की कतारें लगी थीं। गुलजारी लाल नंदा, मोरारजी देसाई, हेमवती नंदन बहुगुणा, जयप्रकाश नारायण और इंदिरा गांधी तो थी ही स्वाभाविक उम्मीदवार जिनसे जनता का भावनात्मक जुड़ाव था। ऐसे में इन सब के बीच में शास्त्री का नाम लाएगा कौन और क्यों? तो जवाब था के कामराज। कामराज जिसने कांग्रेस की तकदीर बदल दी थी, कामराज जिससे बड़ा किंग मेकर इस देश की राजनीति में दूसरा हुआ ही नहीं, कामराज जिसने इस देश को दो दो प्रधानमंत्री दिए। कामराज पे कभी वीडियो बनाऊंगा तब देखिएगा कामराज के कारनामों की कतारें जिसे सुन के आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। और कामराज ने जिम्मेदारी ले रखी थी कि वो इंदिरा को प्रधानमंत्री की कुर्सी तक पहुंचाएंगे ही पहुंचाएंगे। लेकिन अभी इंदिरा उतनी मैच्योर थी नहीं, ना जनता समझती थी, ना नेता समझते थे और ना इंदिरा खुद समझती थी कि वो इतनी मजबूत हैं कि प्रधानमंत्री की कुर्सी पे बैठ सकती हैं। ऐसे में कामराज ने ये प्लान बनाया था कि किसी ऐसे व्यक्ति को प्रधानमंत्री की कुर्सी सौंपेंगे जो आराम से इंदिरा के लिए अपनी कुर्सी छोड़ दे। और ऐसे में शास्त्री से बेहतर उम्मीदवार उनकी निगाह में दूसरा था नहीं, क्योंकि शास्त्री खुद इंदिरा गांधी या जयप्रकाश नारायण में से किसी एक को प्रधानमंत्री बनते देखना चाहते थे और शास्त्री का कोई ऐसा जनाधार नहीं था, शास्त्री को जानने वाला कोई नहीं था, संगठन में शास्त्री के समर्थक बहुत गिने चुने लोग थे। ऐसे में कामराज ने सोचा कि अगर शास्त्री को प्रधानमंत्री बना देते हैं तो शास्त्री कभी भी इंदिरा के लिए अपनी कुर्सी खाली कर देंगे और इंदिरा प्रधानमंत्री बन जाएंगी। इस तरह से दूर हुई पहली अवरोधक चट्टान जब के कामराज ने कांग्रेस की मीटिंग में शास्त्री के लिए प्रधानमंत्री उम्मीदवारी का टिकट मांगा था। और शास्त्री को प्रधानमंत्री उम्मीदवार के तौर पर स्वीकारना सबके लिए सहज था, क्योंकि शास्त्री काफी समय से नेहरू का कामकाज देख रहे थे। अब आती है दूसरी अवरोधक चट्टान। भाई नाम तो आ गया लिस्ट में, लेकिन अब मोरारजी देसाई, जयप्रकाश नारायण, गुलजारी लाल नंदा जैसे दिग्गजों को हराएगा कौन और कैसे? और खास तौर से मोरारजी भाई, मोरारजी भाई का जनाधार बहुत बड़ा था। कांग्रेस में लोग मोरारजी भाई की इज्जत किया करते थे और मोरारजी भाई के तेवर भी खाटी गांधीवादी थे। ऐसे में मोरारजी तकरीबन विजेता के तौर पे नामित हो चुके थे जनता और कांग्रेस के नेताओं की दृष्टि में। लेकिन फिर पराजित कैसे हो गए? इसके पीछे कहानी है एक पत्रकार की, पत्रकार कुलदीप नैयर साहब, अरे गजब के पत्रकार थे भाई साहब कुलदीप नैयर जी। कुलदीप नैयर से गलती क्या हुई, मोरारजी देसाई का करियर डूब गया। असल में कुलदीप नैयर मोरारजी देसाई का इंटरव्यू लेने पहुंच गए। उनसे पूछा कि क्या आप प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं, नेहरू जी की मृत्यु के बाद संभावित प्रधानमंत्रियों की बातें हो रही हैं, उनमें से क्या आप भी एक हैं? तो मोरारजी देसाई ने बड़े ठसक में जवाब दिया, बिल्कुल मैं ही बनूंगा प्रधानमंत्री, और कौन बन सकता है प्रधानमंत्री? तो कुलदीप नैयर ने कहा नहीं, वो जयप्रकाश नारायण, इंदिरा गांधी। मोरारजी ने कहा जयप्रकाश नारायण वो कंफ्यूज आदमी और इंदिरा वो छोकरी, वो छोटी सी लड़की, वो प्रधानमंत्री बनेगी। अरे जाओ, ये लड़ाई होगी चाहे जितने दिन, लेकिन जीतूंगा मैं ही। और कांति देसाई, मोरारजी देसाई का जो बेटा था, वो भी बहुत सारी लॉबिंग कर रहा था, लेकिन उस लॉबिंग की खबरें भी कुलदीप नैयर ने पकड़ ली थी और कुलदीप नैयर ने यही लेख अगले दिन के अखबार में छाप दिया। अखबार की खबर लोगों में परसेप्शन बिल्ड कर दी। परसेप्शन कैसे बिल्ड कर दिया? ऐसे कर दिया कि मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री बनने की महत्वाकांक्षा पाले हुए हैं। जनता में बुरा परसेप्शन चला गया कि यहाँ नेहरू की मृत्यु हुई है और ये प्रधानमंत्री बनने के लिए इतने लालायित हैं। अरे कांग्रेस का विधायक दल बैठेगा, सांसद दल बैठेगा, वो चुन लेगा अपना नेता। ये पहले से अपनी इच्छा पाले हुए हैं। अच्छा अच्छा, माने ये इंतजार कर रहे थे कि बस नेहरू मरे और ये प्रधानमंत्री बन जाएं। मोरारजी देसाई के खिलाफ देखते ही देखते निगेटिव परसेप्शन बिल्डअप हो गया। इतना निगेटिव परसेप्शन बिल्डअप हो गया कि जब सांसद दल की बैठक बैठी और सबने मिलके वोट किया, तब 100 वोट से, 100 वोट से मोरारजी देसाई की पराजय हो गई। कोई सोचा ही नहीं था कि मोरारजी देसाई कभी 100 वोट से हार जाएंगे। और जब मोरारजी देसाई हार के लौटे और संसद के भवन से निकल रहे थे, तब कुलदीप नैयर को बगल में देखे और देख के सर नीचा करके चले गए। पीछे से कामराज आए, कुलदीप नैयर को देखे, बुलाए और झपट के गले लगे कुलदीप नैयर से। बोले भाई तुमने चुनाव जितवा दिया मुझे, अगर तुम ना होते ना तो मोरारजी हारता ना। लेकिन मोरारजी को हारना पड़ गया कुलदीप नैयर के एक लेख की वजह से। और अंतिम, अंतिम अवरोधक चट्टान को तो हटाने का बीड़ा खुद शास्त्री ने अपने कंधों पे लिया था। शास्त्री की शाणपंथी की कहानी अब आएगी आपके सामने। असल में शास्त्री के प्रधानमंत्री बनने पे मुहर तो लग गई, लेकिन सबसे बड़ी अवरोधक चट्टान के तौर पे खड़ी हो गई नेहरू की ही बेटी इंदिरा। इंदिरा मानने को तैयार नहीं थी कि वो शास्त्री की कैबिनेट में शामिल होंगी। शास्त्री की कैबिनेट में इंदिरा का शामिल होना सबसे जरूरी था, क्योंकि जनता नेहरू परिवार का प्रतिनिधित्व चाहती थी। जनता का भावनात्मक जुड़ाव था नेहरू जी से और इंदिरा से भी था। ऐसे में बिना इंदिरा की किसी सरकार को जनता नहीं स्वीकारेगी। जनता को लगेगा कि देखो नेहरू के मरने के बाद इन्होंने नेहरू की बेटी को अकेला छोड़ दिया।
ऐसे में अगर शास्त्री को प्रधानमंत्री बनना है तो कैबिनेट में इंदिरा को शामिल होना ही पड़ेगा। और इंदिरा राजी नहीं हो रही थी। इंदिरा कह रही थी कि जो आदमी मेरे पापा के अंडर में काम करता था अब मैं उसके अंडर में काम करूंगी, हो ही नहीं सकता जनाब, मैं ना आऊंगी कैबिनेट में। किसी बड़े नेता के मानने से मान ही नहीं रही थी इंदिरा। ऐसे में शास्त्री ने कामराज से कहा, चिंता मत करिए, इंदिरा मान जाएंगी। कामराज ने शास्त्री को देखा, बोला ऐसा क्या कर दोगे भाई जो इंदिरा मान जाएंगी, यहाँ हमसे तो मान ना रही हैं, बड़े-बड़े नेताओं से मान ना रही हैं, तुम क्या कर दोगे। क्योंकि शास्त्री को वो भी काफी सीधा साधा समझते थे। शास्त्री ने कहा चिंता मत करिए, मान जाएंगी इंदिरा। अगले दिन इंदिरा गांधी से मिलने शास्त्री पहुंचे। इंदिरा नई नई बिल्कुल तुरंत तुरंत आई थी जवाहरलाल नेहरू जी की अस्थियां विसर्जित करके। इंदिरा आई तमतमाई हुई बिल्कुल। शास्त्री ने कहा कि प्रणाम, और चाहता हूं कि आप हमारी कैबिनेट में शामिल हो जाएं। इंदिरा ने तुरंत मना किया, नहीं आना मुझे कैबिनेट में, कैबिनेट में शामिल होना ही नहीं मुझे, मैं कैबिनेट में शामिल होंगी ही नहीं। शास्त्री ने एक बार फिर कहा, इंदिरा जी प्रार्थना है, विनम्र प्रार्थना है, कैबिनेट में शामिल हो जाइए। इंदिरा ने मुंह फेर लिया और मुंह फेर के जाने लगी। जब जाने लगी तो शास्त्री ने बगल में कहा, ठीक है फिर अगर आप नहीं बनेंगी मंत्री तो मैं विजया लक्ष्मी पंडित जी को मंत्री बना दे रहा हूं, वो मंत्री बनने के लिए राजी हैं। इंदिरा ने चेहरा घुमाया, कहा आधे घंटे में बताती हूं। और आधे घंटे बाद इंदिरा ने हाँ कर दी थी। किसी को यकीन नहीं हो रहा था इंदिरा गांधी शास्त्री की कैबिनेट में शामिल होने के लिए मान कैसे गई। लेकिन ये शास्त्री का तुरुप का इक्का था जो उन्होंने खेला कि अगर इंदिरा नहीं आएंगी तो वो विजया लक्ष्मी को अपने पाले में कर लेंगी, और विजया लक्ष्मी का मंत्री बनना इंदिरा को कतई स्वीकार नहीं था। अब आप कहेंगे वो क्यों? दरअसल विजया लक्ष्मी पंडित जवाहरलाल नेहरू की बहन थी, इंदिरा गांधी की बुआ थी, लेकिन इंदिरा की चिढ़ विजया लक्ष्मी पंडित से जग जाहिर थी, सर्वविदित थी। शास्त्री जी बहुत अंदर से जानते थे कि इंदिरा कितना चिढ़ती हैं विजया लक्ष्मी पंडित से। असल में बचपन में विजया लक्ष्मी पंडित ने कमला नेहरू और इंदिरा गांधी का खूब अपमान किया था। इंदिरा गांधी बड़ी आहत रहती थी विजया लक्ष्मी पंडित से। विजया लक्ष्मी ने इंदिरा के बचपन में इंदिरा से जो बुरा व्यवहार किया था वो बुरी यादों की तरह इंदिरा को उनके बुढ़ापे में भी डराता था। इतना डराता था कि जब इंदिरा इस देश की सबसे ताकतवर सत्ता पे बैठती थी फिर भी वो कचोट, वो मन में दर्द, वो टीस बनी रहती थी कि विजया लक्ष्मी बुआ ने किस तरह से इंदिरा का अपमान किया था। इंदिरा को बदसूरत कह कह के इतना डरा दिया था कि इंदिरा घर में बैठने से डरती थी। हमेशा घर से दूर, आनंद भवन के दूर गार्डन में एक पेड़ के नीचे बैठी रहती थी, क्योंकि घर में आएंगी तो विजया बदसूरत बदसूरत चढ़ाएंगी। इसीलिए विजया लक्ष्मी से इंदिरा इतना चढ़ती थी कि विजया लक्ष्मी मंत्री ना बने, इसलिए वो खुद शास्त्री के अंडर में काम करने के लिए तैयार हो गई। शास्त्री इस नब्ज को पकड़ते थे।
ये किस्सा कैसा लगा शास्त्री के प्रधानमंत्री बनने का? क्योंकि इन तीन अवरोधक चट्टानों को पार करने के बाद तो शास्त्री का प्रधानमंत्री बनना तय था, और शास्त्री के प्रधानमंत्री बनने के बाद जो हुआ वो इतिहास है।